दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन बड़े प्यार से पढ़िएगा और मोहब्बत से सीखिएगा। सारे रूल आपको बोर्ड मास के थ्योरी वाले लेक्चर में मिल जाएंगे, यहां मोहब्बत से सॉल्व कीजिए। जैसे ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व करें, आपको दो बातें मेरी माइंड में अभी से बैठानी पड़ेंगी। पहली बात क्या कि कहीं लिखा हो टू ऑफ थ्री, इसका अर्थ यह है ये दोनों यहां रहेंगे, साथ में रहेंगे। दूसरी बात क्या है, अगर कहीं लिखा हो टू डिवीजन में थ्री लिख दिया हो तो हम हमेशा रिवर्स करके मल्टीप्लाई करेंगे। इन दो बातों को आप बार-बार ध्यान देना, जैसे जैसे क्वेश्चन प्रैक्टिस होगा वैसे वैसे खुशी मिलेगी और मजा भी आएगा। थोड़ा धैर्य रखना, ऐसे ऐसे क्वेश्चन है जिनसे खुशी मिलेगी। समझो इस क्वेश्चन में पहले कुछ पोर्शन में हम टिकी लगा लेते हैं, जैसे ये पोर्शन हमारा साथ में रहेगा, बस ये ध्यान रखना। ये टिक लगाना बार-बार सिखाएंगे जिससे आप समझ जाएं। पांच ऐसे रखो, माइनस ऐसे। अब देखो क्वेश्चन में क्या लिखा है, 96 डिवीजन। अब 96 में डिवीजन तो ये साथ में रहेगा, तो ये रिवर्स होके इंटू होकर नीचे आ जाएगा, चार त्याए बारह ऐसे लिखेंगे। बात समझ में आ रही है कि नहीं? आएगी एक दिन। फिर माइनस ऐसे लगाओ। अब यहां कोई दिक्कत नहीं, यहां कोई दिक्कत नहीं भाई, 55 में 5 से डिवाइड करोगे तो 11 आएगा, 16 में 11 गया तो 5 आएगा। जहां दिक्कत है वहां लिखा जाएगा। अरे मेरे देवता, इसमें 5 से भाग दे दो, आप क्या दिक्कत है यहां पर? यहां 55 गुणे एक बटा पांच करोगे 11 ही आएगा, 16 में 5, 11 गया तो 5 आएगा। सारा खेल है कैलकुलेशन। बारह अट्ठे बारह अट्ठे छियानवे, आठ में से 5 गया 3 आया, बाहर माइनस लगाए, आगे 5, 2 आंसर आया। अभी बच्चों को लग रहा होगा कि सर ये तो आसान क्वेश्चन है। धैर्य रखिए, धैर्य रखिए, टीसीएस बाबा बहुत कुछ पूछते हैं, थोड़ी देर में आपका खुशी मिलेगी, थोड़ी देर में। पहले का आंसर 2 आया, पहले का आंसर 2 आया। धीरे धीरे आपको बदलाव दिखेगा और हर एक क्वेश्चन प्यारा नजर आएगा।
पहले इस क्वेश्चन में क्या-क्या हमें रखना चाहिए। देखो इस पूरे क्वेश्चन में ऑफ कहीं नहीं है, यानी इस क्वेश्चन में हमें कष्ट ना के बराबर है। फिर भी अपने दूसरे रूल को फॉलो करते हुए चलेंगे। जैसे 7.2 ऐसे रखेंगे, प्लस ऐसे रखेंगे, ब्रैकेट में 8.4 ऐसे, डिवीजन। अब ये अकेला रहेगा, ऑफ होता तो साथ जाता, अकेला तो ये नीचे आएगा 0.12 इंटू 0.2। थोड़ी देर में बड़े-बड़े क्वेश्चन आएंगे, सब सीखेंगे। पांच गुणे तीन, अब यहां इंटू मत करना, अब यहां डिवीजन है तो पहले डिवाइड ऐसे और प्लस का 3। ये लाइन आपको हर बार एक लाइन लिखनी ही पड़ेगी। क्वेश्चन को हमारे तरीके आपको कन्वर्ट करना ही पड़ेगा। जिस वक्त आप हमारे तरीके कन्वर्ट कर लेंगे उस वक्त आपको अच्छा लगेगा। सभी लोग ठोको लाइक, बोलो हाँ। सभी लोग चीजों को बेहतर समझना। ये दशमलव हटाया, ये हटाया तो नीचे से भी हटा, यहां दशमलव हटाया तो यहां दो जीरो आ गए, बाकी कहीं दशमलव हटाने की अब जरूरत नहीं है। पहली लाइन पे ही सारा खेला होता है। बारह सत्ते चौरासी यानी ये सात बार और सात दूनी चौदह ऐसे लिख दो, सेवन दशमलव दो ऐसे ही लिखेंगे। अब पांच से ये पांच गया, ये तीन सौ हो गया माइनस का और प्लस का तीन। खुद से कोशिश करो और ये समाज को बताओ क्या मेरा आंसर सही आ रहा है, मतलब आपका। चौदह सात इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, यानी तीन सौ में चौबीस घटा दो तो दो सौ छिहत्तर और फिर पॉइंट टू घटाओगे तो दो सौ पचहत्तर पॉइंट एट आंसर आएगा। यही इसका आंसर है। कैसा लगा ईमानदारी से बताओ, सभी लोग बोलो, खुशी मिल रही है कि नहीं, बोलो हाँ। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। प्यारा प्यारा क्वेश्चन, प्यारा प्यारा क्वेश्चन, अरे प्यारा प्यारा क्वेश्चन। देखिए इस क्वेश्चन में आप पहले इसको सिंप्लीफाई फॉर्म में लिखो। यहां देखो पूरे क्वेश्चन में ऑफ नहीं लिखा, पर थोड़ी देर में जब आप क्वेश्चन देखेंगे, जैसे इसमें देखो कई बार ऑफ लिखा, देखो इसमें कई बार लिखा, इसमें देखो इसमें नहीं लिखा, तो जब कई बार ऑफ आएंगे वो क्वेश्चन आपके गलत होंगे। इतिहास गवाह है, वही गलत होंगे। पहले सिंपल कर लो, नौ चौक छत्तीस तीन उनतालीस, उनतालीस बटा चार।
अगर आप चाहते हो कि हमारी तरीके खेलो तो यहीं से खेलना चालू कर दो। उनतालीस बटा चार इंटू वन अपॉन, ये पूरी वैल्यू अब नीचे आएगी क्योंकि डिवीजन लगा हुआ है। छह दूनी बारह एक तेरह, तेरह बटा छह, और फिर ये डिवीजन लगा है। अगर आप हमारी तरीके खेलना चाहते हैं अभी से नीचे ले लो, चार तिहाई बारह एक तेरह, तेरह बटा तीन, ये अब इधर आएगा। ये चीज चाहो तो ढाई और पचहत्तर पैसा या तो आप यहीं कर लो, यहीं कर लो, दो दूना चार एक पांच, पांच बटा दो प्लस तीन बटा चार, तो तेरह बटा चार आ जाएगा, माइनस का तेरह बटा चार आ जाएगा। देखिए आप तरीका देखिए, सारा खेल तरीके का। कोशिश यही रहेगी कि कोई भी क्वेश्चन में हमसे एरर ना हो, और जब हमसे एरर नहीं होगे तो आप सीखोगे, जब हमसे एरर नहीं होगी तो आप सीखोगे। ये तेरा, ये तेरा, ये तेरा गया, आप समझ रहे होगे, एक ऊपर एक नीचे कटता है। पहले बोलो हाँ, चार ऐसे आया, तीन ऐसे गया, चार ऐसे तीन ऐसे, यानी एक बटा बारह। इसकी वैल्यू, इस पोर्शन की वैल्यू, इस पोर्शन की एक बटा बारह हम लिख दे रहे हैं, जो कि इसकी वैल्यू है। इसकी वैल्यू एक बटा बारह। छह से ये दो बार में गया, ये दो ऊपर जाएगा, कहां, क्योंकि ये वन अपॉन टू है और इसके ऊपर भी वन लगा है, तो ये ऊपर जाके यहां आएगा, उनतालीस बटा आठ आंसर आएगा। किसी को कोई डाउट हो तो खुल के बोलो कि सर हमें कष्ट है इस क्वेश्चन में। लेबल सिखाएंगे, लेबल बोडमास सीखो, क्योंकि हर पेपर में एक से दो क्वेश्चन आ रहा है, और जब एक से दो क्वेश्चन आ रहा है तो ये क्वेश्चन अगर आप सीखते हो तो आपका सिलेक्शन तय है। फिर से देखो इसकी कैलकुलेशन को। हाँ, कुछ बच्चे अभी कंफ्यूज आ गए होंगे तो उनके लिए एक स्टेप लिखा जाएगा हमारे द्वारा, हमारे द्वारा बिल्कुल। दोस्तों धैर्यपूर्वक छोटी छोटी बातों को सीखो। ये हमने ऐसे ही रखा क्योंकि कुछ बच्चे अभी कंफ्यूज आ गए, नहीं तो हो जाएंगे एक दिन। तो उनतालीस बटा चार ऐसे रखो, इंटू ऐसे लिखो, वन अपॉन, अब ये तेरह तेरह गया तो ये वन बाई सिक्स है, इंटू वन अपॉन चार तीन, यानी एक बटा बारह ये है मेरे दोस्त। एक स्टेप इसलिए लिख रहे हैं जिससे आपको समझ में आए। छह से ये दो बार में गया, अब देखो एक एक एक, एक बटा एक बटा दो, तो ये दो अब यहां पहुंच जाएगा, इसीलिए चार और ये दो आठ हो जाएगा। That's why उनतालीस बटा आठ।
कैसा लगा सॉल्यूशन दोस्तों? अब आप सबको मिलता है मौका अपना टैलेंट दिखाने का, अपना टैलेंट दिखाने का। अगर ये क्वेश्चन आपसे सही हो जाए, ये क्वेश्चन आपसे सही हो जाए तो बोल देना कि सर हमें बोडमास आता है, और नहीं सही हुआ तो लग जाओ कायदे से सीखना अंत तक, भी एक दो नहीं पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चन सीखना। समझ गए? धीरे धीरे पढ़ाते जाएंगे, बीस बीस पच्चीस पच्चीस कराते जाएंगे। इतिहास गवाह है, करके देखो, करके देखो, करने से होता है। ट्राई करो, देखो खुद से ट्राई करो, अगर सही हो जाए तो बस ये समझना अपने दिल में हाथ रख के कि आपको बोडमास आता है, वरना आपके साथ खेला हो रहा है, आप धोखे पे हो, आप उड़ रहे हो। समझो, मैं इंग्लिश वर्जन को ही पकड़ रहा हूं क्योंकि ऑफ मुझे दिख रहा है। मैं अपना रूल बताता हूं कि ये दोनों साथ में रहेंगे। अब देखो ये चार है, अब चार के साथ ऑफ ये लगा है तो ये जितना ब्रैकेट के साथ यहां तक है ये साथ में रहेगा और ये साथ में रहेगा। इसकी जो पहली लाइन मैं लिखता हूं, जो मैं पहली लाइन लिखता हूं बस वही मेन है। जिसने उसको लिखना सीख लिया वही बादशाह, वही बादशाह, वही बादशाह। देखो कैसे सोलह ऐसे डिवीजन के साथ this one यानी इनटू, और चार चक्कू सोलह ये नीचे आ जाएंगे, चार चक्कू सोलह नीचे, इनटू ऐसे लगाया, अब ब्रैकेट लिखा, तीन ऐसे। अब देखो चार ऑफ this one division लगा है यानी ऐसे, और चार के साथ ऑफ लगा है तो अब ये सब नीचे आ गए, ये पूरा साथ में आएगा क्योंकि ऑफ वाला साथ में चलेगा ऐसे करके, क्योंकि ब्रैकेट लगा है, तो ये पूरी लाइन नीचे आ गई। अब ऑफ को चाहो तो इनटू घोषित कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई रूल में कोई टेंशन नहीं है। पर हम ऐसा नहीं करेंगे, हम ऐसे लिख देंगे, ब्रैकेट आ देंगे, चार गुणे तीन, अभी उसके अंदर भी ब्रैकेट करके डिवीजन लिखा हुआ है तो इनटू ऐसे लिखो और तीन तीन छह जोड़ दो, सीधी सी बात, और ऐसे लिख दो, बोलो हाँ। अब एक चीज देखो, एक चीज देखो, ये करली ओपन क्लोज्ड, तो इसका मुद्दा खत्म। अब ये ऊपर है मेरे भाई, फिर यहां ऐसे लिखोगे वन अपॉन में दो ऐसे लिखोगे, फिर डिवीजन है तो वन अपॉन में चार गुणे आठ लिखोगे। ये बात समझ में आ रही है कि ऊपर से जा रही है, इसी चीज को समझना है।
ठीक है, ये क्वेश्चन है हमारा, ये क्वेश्चन है आपके सामने। अब कैलकुलेशन समझना, देख रहे हैं, देख रहे हैं दया, ऐसे गया, 6 से 12 दो बार में गया, 2 से 2 दो बार में, ये 8 दूनी 16 ऊपर पहुंच गया तो ये 16 हो गया, इंटू यहां लगा है। खतरे का क्वेश्चन है, खतरे का, खतरे का। और देखा ये जाए, भी हो सकता है देखो हम ही से गलत हो जाए, कोई भरोसा नहीं कि आप ही सोचो कि हम ही बहुत बड़े वाले हैं, हमसे भी गलत होगा। 4 दूना 8 और ये 3, यानी 3/8 आया। कहते हैं 8 से ये 2 बार में गया, 3 दूना 6 आंसर ये मेरा आया। अब हो सकता है कि Prakash sir का भी आंसर क्या हो, गलत हो, हो सकता है, पर याद रहे कॉन्सेप्ट is the power. 6 answer आएगा। खुशी मिली कि नहीं मिली? क्वेश्चन को पहचानो, लेवल को समझो, हर एक चीज पढ़ाया जाएगा अब धीरे धीरे। जो बच्चों की डिमांड है उन सारी डिमांड को पूरा किया जाएगा। चैन से सोना है तो अब जाग जाइए और कल से सारे खेले चालू होंगे। 4 के बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन, 4 के बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन पढ़ेगा इंडिया हमारे साथ। दोस्तों the value of this one, the value of this one, इसका मान ज्ञात करो। अब देखो हाथ कपकपा रहे हैं मेरे इसको करने में, नहीं, इसकी पहली लाइन आपको लिखना पड़ेगा सही से। पहली लाइन को समझो कि कौन साथ में रहेगा, सारा खेला साथ है। पहले देखो, पहले तो ये ऑफ लगा दिया, इसका मतलब ये भी और ये भी साथ रहेंगे और उसके अंदर में ये दोनों साथ रहेंगे। पहले देख लो, खेल गया, खेल गया, ठीक है। 9/15 ऑफ दिस वन, फिर ये क्या कर दिया, हिंदी इंग्लिश में शायद मुझे लग रहा है कुछ मिस्टेक है। आ, हम लोग हिंदी वर्जन को देखते हैं मेरे भाई इस बार, उसके लिए आप समझ रहे होंगे, क्योंकि हमें अब 9/15 वो दो बार उसने छाप दिया तो इंग्लिश में हल्का सा एरर है। देखो हिंदी वाला, हिंदी वाले में देखेंगे इस बार, मैं बता रहा हूं इंग्लिश में हल्का सा क्या है, एरर है।
डरना नहीं है, सारा खेल तो लिखना है, क्योंकि देखो नौ बटा पंद्रह ऑफ दिस वन, फिर नौ बटा पंद्रह झोंक दिस है, तो वो मिसप्रिंट हो गया होगा छापने में भी, क्योंकि आंखों का खेला है। देखो ये दोनों साथ रहेंगे, नौ बटा पंद्रह इसके साथ, तो ये पूरा का पूरा सात रहेगा ये चीज। फिर समझो यहां पर ये दोनों साथ रहेंगे क्योंकि का लगा है, यहां पर ये दोनों साथ रहेंगे। बस इस बात को पहचानो, सारा खेल है मेरी पहली लाइन लिखना, सारा खेल है मेरी पहली लाइन लिखना। क्या लिखेंगे, दो बटा तीन, ये अंदर वाला ये, तो रिवर्स मार देंगे सीधे, दो गुणा तीन बटा तीन गुणा दो, ऑफ लगा है यानी ये नौ बटा पंद्रह यहां चिपका है। डिवीजन वन अपॉन में आएगा, वन अपॉन में क्या आएगा, पांच बटा चार ऐसे हो जाएगा। फिर डिवीजन है तो रिवर्स होके दो बटा पांच, क्योंकि उसके बाद इंटू लगा हुआ है, पांच, ये दो बटा पांच, अब ये इंटू लगा हुआ है, ये इंटू, ये दोनों साथ, अब कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब चाहो तो चार बटा पांच, दो बटा पांच लिख लो। उसके बाद की लाइन मेरे भाई ध्यान देना, फिर का लगा है यानी ये फिर से ब्रैकेट है, का लगा है ये ज्वाइंट है, यानी जैसे ये नीचे आ गया ये, तो अब ये पूरा साथ में नीचे ही रहेगा क्योंकि का के कारण ये नीचे रहेगा। ये चीज अब हम यहां लिख रहे हैं मेरे भाई, समझ रहे होगे जगह के कारण, इस चीज को हम यहां लिख दे रहे हैं, ठीक है। ये इंटू हो जाएगा क्योंकि का ही लगा है, तीन बटा चार, तीन बटा चार, ये भी का है, रिवर्स हो जाएगा, ऊपर जाएगा तीन गुणे चार, नीचे चार गुणे तीन, ठीक है। क्वेश्चन यहां से लेकर यहां तक है, ठीक है। कोई नहीं कराता जो आप सोच रहे हो, सब छोड़ के बैठेंगे, हम कराएंगे। इससे ये कैंसिल हुआ, तीन से ये तीन बार में गया, तीन से ये पांच बार में गया, यानी दो बटा पांच यहां से आ गया। बड़ा खतरा है, बहुत खतरा है। वन अपॉन पांच, पांच गया, चार से चार गया, चार बटा पच्चीस आ गया। क्योंकि एक माइनर से मिस्टेक हो सकता है हमसे भी हो जाए, भगवान तो है नहीं, एक माइनर से मिस्टेक पूरा क्वेश्चन गलत। चार से चार गया, तीन से तीन गया, और ये भी नौ बटा सोलह हो गया।
नौ बटा सोलह हो गया। पेशेंस पेशेंस पेशेंस। पांच से ये पांच बार में गया, चार से ये चार बार में गया, और ये पांच चौका बीस, अब ऊपर जाएगा दो में गुणा होगा तो बीस दूना चालीस बटा नौ आएगा। मेरा आंसर ये आएगा। कैसा लग रहा है अब बोलो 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 प्यारे दोस्तों, कैसा लेवल लगा इस क्वेश्चन का? खुल के बोलो, आंसर लोगों के गलत आ रहे हैं कि नहीं? ठीक है, प्यार से पढ़िए, प्यार से। अभी तो धीरे धीरे ये जंग की शुरुआत है। ठोको लाइक, बोलो हाँ। और ऐसे ज्यादा नहीं, बीस बीस करके ही कराएंगे, ठीक है, बीस बीस करके, इसलिए जिससे आप जूझो क्वेश्चन में हमारे साथ। अब डरोगे तो फिर खेला है जिंदगी में, ठीक है। ये होते हैं लेवल के क्वेश्चन। देखो दो हज़ार अठारह सीजीएल में पूछा गया फ्री में, ठीक है, और ये खेल जाता है। हाँ ये है कि पेपर में एक या दो आता है, बच्चा के अंदर क्या एनर्जी होती है। अब जब हम बीस बीस कराएंगे ना, तुम्हारी सारी एनर्जी निकल जाएगी अभी, ठीक है। और ऐसा नहीं, रिस्क हमारा भी है कि मेरा भी गलत होने के चांसेस हैं, ऐसा नहीं है कि हम भगवान हैं, क्योंकि डिजिट दिखना बंद हो जाएंगे बीस क्वेश्चन हम लगाएंगे तो सेम पैटर्न के डिजिट ही गायब हो जाती है आंखों से। समझो यहां इस क्वेश्चन में ऑफ नहीं है, यानी यहां हमें डर ना के बराबर है। सिर्फ एक लाइन लिखो पहली मेरी, पांच दशमलव आठ ऐसे प्लस ऐसे, सेवन पॉइंट फोर ऐसे, कुछ दिख रहा है दया, ये नीचे आएगा और इंटू फाइव हो जाएगा। दोस्तों माइनस का सिक्स ऐसे इंटू दो, ये डिवीजन है, नीचे लाओगे तो ये टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। यहां तक किसी को कोई आपत्ति नहीं होगी। पांच दशमलव आठ plus seven point four upon three point seven into इतना, यहां की कैलकुलेशन को समझो प्यार से। इससे ये जाएगा दो बार, यानी ये हो गया दस। यहां आप दशमलव हटाओ, जीरो बढ़ाओ, तो ये समाज में हो गया चार बटा पांच। चौबीस बटा पांच को ये समाज फोर पॉइंट एट बोलता है और ये फाइव पॉइंट एट है। इन दोनों को जोड़ोगे तो पंद्रह दशमलव आठ में चार दशमलव आठ घटाओगे, ग्यारह आंसर आएगा। The right answer of this question, question number छह का आंसर ग्यारह आएगा, ग्यारह आएगा, ग्यारह आएगा।
देखो आसान क्वेश्चन। अब एक चीज समझो, ये क्वेश्चन किसी के सेट में आया तो खुशी मिली, और जिसके सेट में ये आया उसको दुख मिला। उसे दुख क्यों मिला? क्योंकि बोर्ड मास तो आता था, सॉल्व नहीं कर पाए। सारा खेल है मेरी पहली लाइन को सीखना। डेढ़ सौ बार सिखाएंगे, उसके बाद भी नहीं सीख पाए, स्वयं जिम्मेदार हो गए। सातवां, कहीं क्वेश्चन में ऑफ नहीं है। अब कह दो यहां का मान, अरे वो ऑफ नहीं है, हाँ the value of वो अलग चीज होती है। तो ये क्वेश्चन क्या है, आसान है, बस पहली लाइन लिखो, तीन दशमलव आठ ऐसे प्लस ऐसे, आठ पॉइंट टू ऐसे, चार दशमलव एक ऐसे, इंटू दो ऐसे चिपकाओ, इंटू दो ऐसे चिपकाओ, चार ऐसे गुणा तीन ऐसे, डिवीजन में वन पॉइंट टू ऐसे चिपकाओ, वन पॉइंट टू ऐसे चिपकाओ। दोस्तों चार दशमलव एक से ये जाएगा, दो बार में जाएगा, बोलो हाँ। यहां दशमलव हटाओ, यहां जीरो, चार से ये तीन बार में गया और तीन से ये दस बार में गया, तीन से ये दस बार में गया, पहले बोलो हाँ। तो ये हो गया थ्री पॉइंट एट ऐसे, दो गुणा दो ये चार रहेगा, दो गुणा दो चार रहेगा और माइनस का दस। अब ये हो गया छह दस, सात दशमलव आठ में दस जाएगा तो माइनस का टू पॉइंट टू आएगा। रिस्क है इन क्वेश्चनों में, पर जूझोगे तो आंसर आएगा, जूझोगे तो आंसर आएगा। बोलो बोलो, टेल टेल। एक बच्चा कह रहा है मेरे को तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या चल रहा है। अरे बोर्ड मास का क्वेश्चन चल रहा है, जूझो। सात के बाद आठवां नंबर ट्राई करो। अब ऐसे क्वेश्चन जब पेपर में आते हैं तब बच्चा कहता सर पेपर तो टफ आया। जी हां, बिल्कुल टफ आता है। इस चीज को हम ऐसे लाएंगे तभी हम ऊपर सीरियल से लिख पाएंगे। थोड़ी देर पहले सीरियल से नहीं लिख पाए थे, ठीक है। क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा बढ़िया से, क्योंकि हम ऊपर पहली लाइन तो मेन है। देखो ये टफ क्यों है, क्योंकि इस क्वेश्चन में यहां ऑफ बना हुआ है। देखो ऑफ यानी ये दोनों साथ में रहेंगे, मैं यही लिखना सिखाऊंगा, और ऊपर में नीचे में ये दोनों साथ में रहेंगे। और नीचे में तो कांड हो गया, नीचे का तो कोई दिक्कत ही नहीं, आपको लिखना ही नहीं, क्योंकि इक्कीस और तीन ऑफ सात ये भी इक्कीस होता है, मतलब नीचे की वैल्यू तो वन हो गई, नीचे की तो वैल्यू वन हो गई। ऊपर अब लिखो, कैसे लिखोगे, छत्तीस ऐसे, ये दोनों साथ में रहेंगे, यानी इंटू बयालीस गुणे छह ऐसे लिखोगे।
बयालीस गुणे छह ऐसे लिखोगे, और ये वाला सात ऊपर रहेगा क्योंकि ये दोनों साथ में नीचे जाएंगे, ये नहीं जाएगा, प्लस चौबीस ऐसे लिखोगे, मेन यही लाइन है, गुणा छह ऐसे, डिवीजन तो यही नीचे आएगा, प्लस तीन। अब ये डिवीजन है, अब ये इसकी वैल्यू माइनस चार होती है, तो नीचे लिखते समय माइनस चार लिख दो, काहे को दो माइनस छह लिखोगे। अब इतना तो दिमाग है ही, भगवान ने बहुत दिया है। अब देखो ये तीन दूना छह होता है, ये चार दस, यानी माइनस का दस बटा आठ आप नीचे लिख सकते। चलो अब इस क्वेश्चन के साथ खेलते हैं। पहली लाइन के अपार सफलता के बाद सात से ये छह बार में गया, छत्तीस से ये छत्तीस गया, यानी इस पोर्शन की वैल्यू आ गई वन। सावधान रहे, सतर्क रहे। छह से तीन बार में और तीन से आठ बार में, आठ त्रिका चौबीस, तो ये आठ हो गया। इन दोनों के साथ खेलना है तो डरना नहीं है, नीचे दो का गुणा कर लो, ऊपर दो का गुणा कर लो, दोनों निगेटिव में है क्योंकि यहां ये माइनस में है, यहां इसको माइनस में है। तो ऊपर देखो क्या हुआ, ऊपर हुआ माइनस छह और माइनस दस, माइनस का हो गया सोलह बटा आठ, माइनस का सोलह बटा आठ माइनस का दो होता है, दया सात आंसर आया। कैसा लगा, कैसा लगा? अब आधे बच्चे तो यही डर रहे होंगे ये चल क्या रहा है, व्हाई दिस कोलावारीडी, बोलो बोलो, टेल टेल। समझ गए? चीजों को बेहतर समझना, जब बार बार सीखोगे तब बेहतर समझ पाओगे। Seven is the right answer. दोस्तों पढ़ेंगे और पढ़ेंगे। अब जैसे ये क्वेश्चन आसान है, इसमें कोई दम नहीं। देखो जो आसान है तो आसान है, सारे डिफिकल्ट नहीं होते, पर पता नहीं किसके साथ खेला हो जाए ये कोई नहीं जानता आज की डेट में। अब ये भी सरल आया, अब देखो ये बिल्कुल इजी है, जिसके पेपर में आया उसके बल्ले बल्ले। प्लस तीन बटा दो। अब यहां देखो डिवीजन है, हमेशा रिवर्स करो जैसे हम सिखाते हैं, जिससे गलतियां ना के बराबर हो। अब खेलो, पहली लाइन लिख ली, अब खेलो। तीन से ये गया दो बार, नीचे एलसीएम आठ हुआ, पांच चौका बीस हुआ, ऊपर एक हुआ, यानी ये समाज माइनस का उन्नीस बटा आठ बोलेगा। इसका आंसर माइनस का नाइनटीन बाई एट हो जाएगा। ठोको लाइक, बोलो हाँ। और दोस्तों ये रहा फिर से एक प्यारा सा क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन यहां दे दिया है, पर ये समझो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। रीजनिंग में जैसे नहीं, प्लस का मतलब माइनस, माइनस का मतलब प्लस, इनटू का मतलब डिवीजन, डिवीजन का मतलब इनटू। यानी इस क्वेश्चन में आपको सिंबल चेंज करने पड़ेंगे, सिंबल चेंज करने पड़ेंगे और सिंबल्स के साथ ही आंसर देखना पड़ेगा।
प्यारे दोस्तों करके देखो, करने से होता है। मैंने पहली लाइन इसमें बनाना, बाकी तो आप बना ही लोगे। बयालीस ऐसे लिखो, पहला सिंबल है माइनस, माइनस का मतलब प्लस, बारह दूसरा मतलब इंटू, इंटू का मतलब डिवीजन, तीसरा सिंबल है प्लस, प्लस का मतलब माइनस, फिर है डिवीजन, डिवीजन का मतलब इंटू, और फिर है प्लस, प्लस का मतलब माइनस, और नीचे आ जाओ आठ, इंटू का मतलब डिवीजन, फिर माइनस है तो माइनस का मतलब प्लस, और प्लस का मतलब माइनस, और डिवीजन का सिंबल है जिसका मतलब इंटू। दोस्तों चीजों को सीखना बेहतर समझो, ये दोनों साथ में रहेंगे, ये दोनों साथ में रहेंगे। साथ में क्या आप चाहो तो यही काट के चार लिख दो मेरे भाई इनको, ठीक है। कहने का सेंस ये है। अब साथ में रहने का मतलब ये हुआ कि इसे चार, चार लिख दो और इसकी वैल्यू भी चार है, ठीक है। ये तो साफ साफ दिख रहा है तो इसलिए रिवर्स नहीं कर रहे हैं। बयालीस ऐसे, प्लस का चार ऐसे, आठ दूनी सोलह और पंद्रह माइनस का इकतीस हो गया। चार ऐसे रखो, प्लस का चार ऐसे, नौ त्रिका सत्ताईस हो गया। सत्ताईस में आठ गया तो नीचे तो माइनस का उन्नीस आ गया। ऊपर आ जाओ, बयालीस चार छियालीस में तो ये पंद्रह आ गया, यानी पंद्रह बटा उन्नीस जो कि माइनस का आएगा, माइनस का पंद्रह बटा उन्नीस आंसर। कैसा लग रहा है एक बार कमेंट तो करो, मुझे भी तो मालूम चले कि ये बच्चे जुझारू हैं और हमारे साथ जंग की लड़ाई लड़ेंगे। ऑलमोस्ट सभी के आंसर सही आ गए। खुशी की लहर है, खुशी की लहर है, बोलो हाँ। अभी दस क्वेश्चन और करेंगे, देखते हैं किसके पास क्षमता है इन क्वेश्चनों को करने की। दोस्तों इस क्वेश्चन में ऑफ आ गया है, यानी सावधान रहें, सतर्क रहें। अब सावधान कैसे, यही गलती करेगा बच्चा। देखो टू ऑफ थ्री, तो दो ये ऑफ, ये ऑफ के लिए ये लगा हुआ है, मतलब ये दोनों साथ में रहेंगे पहली बात, और अंदर भी फोर ऑफ फोर लिखा है, यानी ये भी साथ में रहेगा। यानी इसी लाइन को लिखने के लिए आपको सीखना होगा। बस लिखते हैं सात माइनस चार प्लस तीन, अब ये ब्रैकेट है तो अब ये कर लो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये चार हो गया, पांच दो सात, सात में से चार गया तीन आया, समझ गए। तो उसको तीन ही लिख दो, इतना भी सजाने की जरूरत नहीं है।
डिवीजन लगा हुआ है, यानी इसके नीचे पांच आया और पहले से ही डिवीजन लगा है यहां पर, फिर से दो लिखो। अब ये डिवीजन लगा है तो दो ऐसे लिखने के बाद ये पूरी वैल्यू नीचे आएगी। अब चाहो तो इंटू झोंक दो, कोई दिक्कत नहीं। चार प्लस चार, फिर डिवीजन लगा है, रिवर्स करो, चार गुणे चार। सावधान रहे, सतर्क रहे दोस्तों। ऊपर के हम देखें तो ये नौ चार तेरह हो गया, तेरह में से आठ गया, पांच आया, और सात में से पांच गया तो दो आया। नौ चार तेरह, तेरह में से आठ गया पांच, और सात में से पांच गया तो ऊपर तो दो आया, नीचे पांच गुणा दो ऐसे रखो, वो बात अलग है कटता हुआ नजर आ रहा है, वन बाई टू ऐसे रखो। अभी पहले यहां खेल लेते हैं, चार से चार गया, चार चौको सोलह, एक सत्रह, सत्रह बटा चार ये हो गया। अब कट्टा पिट्टी खेला जाए, कट्टा पिट्टी जो जरूरी है, अब समय आ गया है कट्टा पिट्टी का। दो से दो गया, दो से दो गया। अब देखो मेरा आंसर गलत आने के चांसेस हैं। अब मेरा आंसर गलत कैसे आने के चांसेस हैं वो हम समझ गए। इस ब्रैकेट के सामने डिवीजन है, यानी यहां पर हमने एक वैल्यू को गलत ढंग से पुट कर दिया है। गलत ढंग से किसको पुट कर दिया? इस वैल्यू को पुट कर दिया है, इस वैल्यू को। तो ऐसा करते हैं, फिर से लिखते हैं, क्योंकि एक छोटी सी गलती खेला करा देती है। अभी मैंने आंसर नहीं निकाला, मैं समझ गया कि मेरे से एक गलती हो गई, पहले ही बोला था। इस ब्रैकेट के पीछे ये डिवीजन है, यानी यहां पर इंटू करके वन बाई फाइव आएगा। समझ गए कि नहीं? चार, ये नौ हो गया, नौ चार तेरह में से आठ गया, पांच, पांच से पांच गया, यानी ये वैल्यू पूरा मिलाकर एक हो जाएगी। सात में एक गया तो ये छह हो गया। समझ गए? ऊपर की वैल्यू छह हो गई, ऊपर की वैल्यू क्या हो गई? छह हो गई। सावधान रहिएगा। नीचे में आते हैं टू डिवीजन, तो इंटू कर देंगे, वन बाई टू ऐसे लिखेंगे, फिर इंटू चार प्लस चार इंटू चार गुणे चार, चार से चार गया, ऊपर का खेला तो छह है, ये गया, और ये वन अपॉन, तो ऊपर का खेला तो छह है, तो छह ऐसे लिखा, फिर वन लिखा, फिर अपॉन में जो चल रहा है चार चौको सोलह एक सत्रह, सत्रह बटा चार ये ऐसे हो गया। तो।
ये ऐसे रहेगा और ये ऊपर जाएगा तो सत्रह बटा चार ऐसे हो जाएगा। तीन बार में, दो बार में, सत्रह तेरह इक्यावन बटा दो, साढ़े पच्चीस आंसर आएगा। ये इसका आंसर होगा, साढ़े पच्चीस इज द राइट आंसर। ठोको लाइक बोलो हाँ। याद रहे, हल्की सी मिस्टेक क्वेश्चन गलत, कितना भी कोई भी एक्सपर्ट हो, आप खुद बताइए, अगर यहां पर जो ये डिवीजन की मिस्टेक करके हम पूरे के नीचे ला रहे थे पांच, तो हमारे साथ खेला हो गया था कि नहीं हो गया था? जब तक ये ग्रीन कलर से लिखना नहीं सीख रहे हो, मतलब आप अपने पेन जो भी कलर हो, तब तक आप क्वेश्चन को सही नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो इसी चीज को बार-बार सीखना है और लंबे समय तक अभ्यास करोगे तब खुशी मिलेगी। चलिए प्यारे दोस्तों, ग्यारह के बाद बारह नंबर, आसान क्वेश्चन, माइनस वन ऐसे, प्लस वन बाई फोर ऐसे, डिवीजन का सिंबल रिवर्स करके ऊपर जाएगा दो ऐसे और फिर इंटू दो हो जाएगा प्लस का पांच। अब ये आसान क्वेश्चन है, कैसे? अब किस्मत है, अब किसी की किस्मत में ये लिखा है, चार से चार गया तो minus one plus one plus पांच, हैप्पी बर्थडे, यानी पांच इसका आंसर आ गया। बच्चों खुशी तो मिली होगी इस क्वेश्चन में, बोलो बोलो, टेल टेल। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, तेरह नंबर, ट्राई करो ट्राई करो, कहीं टफ नहीं है, सिर्फ पहली लाइन मेन है। चौवन ऐसे लिखा, अब पांच डिवाइड बाय दो, तो ये ब्रैकेट में है मेरे भाई, तो ऐसे पांच बटा दो हुआ, इंटू आठ ऐसे हुआ, यही सावधान रहना है, बगल में प्लस तेरह है, कोई मुद्दा ही नहीं। अड़तालीस ऐसे माइनस चार गुणे एक बटा तीन गुणा आठ माइनस दो। अब आप कितना भी कोशिश कर लोगे क्वेश्चन गलत नहीं होगा, नहीं होगा। सारे खेला है। अब कैलकुलेशन, दो से ये चार बार में गया, दो से ये कितनी बार में, चार बार में। अब देखो चौवन में बीस गया, चौंतीस आया, चौंतीस और तेरह, चौंतीस तेरह सैतालीस, यानी ऊपर तो फोर्टी सेवन हो गया, ऊपर तो फोर्टी सेवन हो गया। नीचे आ जाओ, नीचे की कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी, पूरी लाइन को यही सॉल्व कर देते हैं। आठ त्रिका चौबीस, दो हासिल चौबीस, एक सौ चौवालीस, आठ चौक बत्तीस, तीन दूना छह, अड़तीस एक सौ चवालीस में कम करोगे तो एक सौ छह आएगा बटा तीन, ये तीन ऊपर जाएगा, सैतालीस तीना एक सौ इकतालीस बटा एक सौ छह आंसर। अब इस लेवल के क्वेश्चन को बनाओगे तो ही आंसर आएंगे। अब कहते हो सर टू डिवाइड बाय टू सीखेंगे तो फिर कहां से सीखेंगे? चलिए बहुत बढ़िया सीखिए, खुशी मिलेगी, खुशी मिलेगी। तेरह के बाद चौदह नंबर क्वेश्चन दोस्तों, कहता है सॉल्व द फॉलोइंग, निम्न समीकरण को हल करें। अब निम्न समीकरण को हल करें तो आप देखो चार बटा तीन ऐसे, चार बटा तीन ऐसे, डिवीजन में वन बाई सिक्स, तो ये रिवर्स हो जाएगा। किसी में आसान भी आता है, ऐसा तो है नहीं सभी में जहर उगल रहा है। ये छह ऊपर गया गुणा दो माइनस वन, ये तो किस्मत है पेपर में। तीन से ये दो बार में गया, चार चुक्कू सोलह माइनस एक तो पंद्रह आंसर आया। और हो सकता है ये गलत भी हो जाए कुछ बच्चों का, हाँ ज्यादा कॉन्फिडेंस में क्या होगा, गलत भी हो जाएगा। मेरे दोस्तों खेलो खेलो, आ गया है कैलकुलेटिव क्वेश्चन। अब बच्चा कहता है सर पेपर में बड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन आता है। अरे जब पेन चलाओगे तभी तो खुशी मिलेगी, तभी तो खुशी मिलेगी, पेन चलाओ तो खुशी मिले। कहता solve the following expression, solve the following expression, इसको सॉल्व करो। दोस्तों 5.6 ऐसे, अब माइनस का ऐसे, अब इसको जूझना पड़ेगा, जो जूझेगा वही बादशाह। दो ऐसे प्लस ऐसे, पॉइंट सिक्स ऐसे ही रखो। अब एक बात को समझो, ये पॉइंट सिक्स और तो ये ब्रैकेट को पहले सॉल्व करके तब इससे गुणा करोगे, तभी लिखने में आप सक्षम हो। अब कहते हो सर ये सॉल्व नहीं कर पाएंगे, क्यों नहीं कर पाओगे? अरे मेरे भाई 26 का पहाड़ा पढ़ो, कितना बड़ा पहाड़ा पढ़ना है। 26 दूना एक बावन, पांच हासिल, छब्बीस पांच इकतीस, तीन हासिल, छब्बीस तीन उनतीस और एक दो तीन, तीन डेट के बाद दशमलव, पहली बात। और ये किससे घटाना है, 2.1, इसके पीछे तीन तो जीरो और लगा दो, घटाना ही तो है, घटाएंगे। अब देखो खुद ही देखो, घटने में जो आ रहा है माइनस का पॉइंट वन पॉइंट एट वन टू आ रहा है, यानी इस पूरे की वैल्यू ये हो गई। अब इतना नहीं करोगे फिर कहोगे सर पेपर तो कैलकुलेटिव आ रहे ओ। अरे मेरे जुझारू लोगों, कुछ तो करना ही पड़ेगा, इतना तो इंटू करना ही पड़ेगा। आप कितना चाहते हो शॉर्टकट, चीजों को सीखो। अब देखो छह दूनी बारह ऐसे आएगा, एक हासिल, छह और एक सात ऐसे हो जाएगा, अड़छंग अड़तालीस और एक क्या हो जाएगा, अड़तालीस ही रहेगा, और ये यहां दशमलव आ जाएगा, माइनस का सिंबल अभी दो ऐसे, और ये माइनस अभी ये माइनस में है, और ये 5.6, अब ये माइनस है तो ऐसे, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। पहले बोलो हाँ, पहले बोलो हाँ। अब बताओ क्या करें, हवन नहीं करें। अभी देखो इससे ये घटा लो तो ये 3.6 हो जाएगा और दशमलव चार आठ सात दो ऐसे लिख दो। अब एक हाथ जोड़ लो, आठ सात दो जीरो चार, 4.0872 is the right answer. Calculation जिसने कर लिया वही बादशाह। अब बताइए, बोलो बोलो, टेल टेल। तो भैया यही है टीसीएस, यहां तुक्का मारेंगे आपके साथ खेला हो जाएगा। और टीसीएस जब पेपर प्यारा सेट करती है तो वो इसीलिए सेट करती है, समझ गए। अब आप खुद देखो, ये 7/3/2020 में आया और ये 6/3/2020, ये भी एक किस्मत वाली बात समझो भाई, आजकल बहुत सेट होते हैं। अब देखो इसीलिए नॉर्मलाइजेशन आया, 6/3/2020 सस्ता क्वेश्चन, ठीक है, और 7/3/2020 अच्छा क्वेश्चन। अब क्या होता है मार्केट में, क्या जो रिव्यू वाला खेला चल रहा है, अब जिसके पेपर में 6/3 में ये आ गया उसने रिव्यू दे दिया, अरे यार Simplification सस्ता वाला आ रहा है, आसान क्वेश्चन, ऐसे ऐसे बोल दिया 6/3 वाले ने, और बच्चा भी आ फर्जी आ रहा है। और जब सात तीन में, सात तीन में वो गया तो उसके साथ खेला हो गया है, दोनों Simplification, बस वो खेला हो गया। यानी ज्यादा रिव्यू के चक्कर में मत पड़िए, कॉन्सेप्ट को क्लियर कीजिए। अपने कॉन्सेप्ट को जितना बेहतर करोगे एग्जाम में उतनी ही खुशी मिलेगी, समझ रहे हो, ठीक है। और आपको बता दें, आप खुद ही बता दो, मैं आपसे ओपन चैलेंज करता हूं, ओपन एग्जामिनेशन हॉल में जाना और ये क्वेश्चन करके आना और उसके बाद आके अपनी कॉपी में लिख देना कि यही क्वेश्चन आया था, तो मैं मान जाऊंगा कि आपको बहुत जल्दी क्वेश्चन रट जाता है। कौनों को डिजिटे नहीं याद रहती, इतना प्रेशर होता है। पर क्या है, आजकल तो एग्जामिनेशन हॉल से निकले नहीं बच्चे, टीचर के 25 तो 35 को क्वेश्चन तैयार, यही क्वेश्चन आए, हमने पढ़ाया वही आया, खेला हो गया, बच्चा खुश, खेला हो गया। <laughs> याद करो डिजिट, याद करो <laughs> याद करो।
कहता है प्रभु इसको सॉल्व करो। अब देखो प्लस को माइनस, माइनस को प्लस, इंटू को डिवीजन, सब रट के आया है बच्चा, तभी तो टीचरों को बता रहा है फोन करके, सर यही होगा, होगा तो होगा। देखो थर्टी ऐसे आएगा, इंटू कहता है इंटू मींस डिवीजन होगा, यानी इंटू की जगह अब डिवीजन चिपका दो ऐसे, प्लस फिर चौरासी। अच्छा प्लस का मतलब भी तो कुछ होगा दया, प्लस मतलब माइनस, फिर चौरासी, फिर इंटू, फिर डिवीजन होगा, और फिर आया डिवीजन जिसका मतलब इंटू होगा, अपॉन। अब डिवीजन का मतलब इंटू तो मैंने जान ही लिया, तो माइनस का मतलब प्लस होगा भाई, और क्या, माइनस का मतलब प्लस होगा, और डिवीजन मतलब फिर से इंटू होगा। ये हो गया क्वेश्चन। अब करो तीस डिवाइड बाय पांच छह, चौरासी डिवाइड बाय छह यानी चौदह, और पांच का गुणा ही है, माइनस में आ रहा है। सत्तर में से छह गया, देखो मेरे साथ कहीं खेला ना हो इसलिए मैं सावधान रहूंगा। सत्तर में छह गया, खुल के बोलो चौसठ आएगा, खुल के बोलो सत्तर में छह गया चौसठ, बोलो हाँ। में तो कुछ गड़बड़ लग रहा है, चलो करते हैं। इसमें मेरा खेला होने की उम्मीद है, फिर भी हम जूझेंगे। तीन से गया छह बार, छह दूनी बारह, बारह आठ कितना बीस, दोनों ऑप्शंस मैच नहीं, इसीलिए मैंने कहा कुछ खेला हो रहा है। एक सेकंड दया, तीस डिवीजन में पांच ठीक है, इंटू का मतलब क्या है डिवीजन ठीक है, प्लस मतलब माइनस ठीक है, चौरासी डिवीजन सही है, ठीक है, और डिवीजन का मतलब इंटू सही है, ठीक है। दो गुणे तीन अठारह, माइनस प्लस हो गया इतना। दोस्तों आपको हम ट्राई करो।
आंसर हमें लग रहा है कि ऑप्शंस वाले मैच नहीं कर रहे होंगे, ऑप्शंस वाले मैच नहीं कर रहे होंगे। एक बच्चा कह रहा है डिजिटल सम से, कर लो डिजिटल सम से। दोस्तों इस क्वेश्चन में एरर है। एरर क्या है कि जो ये ब्रैकेट इधर लगा हुआ है, क्योंकि कोई ऑप्शंस मैच नहीं कर रहे हैं तो क्वेश्चन बनाने में एरर हो गई होगी, यही सत्य है। मतलब यहां चिपकाने में एरर हो गई होगी। जो जो ये ब्रैकेट इधर चिपका है, इधर वाला, इस ब्रैकेट को खिसकाकर इधर ले आते हैं, इधर ले आते हैं। अब आपका शायद ऑप्शंस मैच कर जाए, अन्यथा चारों ऑप्शंस गलत है, साफ सुथरी बात, ठीक है। यानी ये ऐसे करोगे तब भले आपका आंसर मैच कर जाए, अन्यथा नहीं। चौदह में से छह गया, माइनस आठ, माइनस आठ गुणे पांच, आठ पांच चालीस, जो कि माइनस का आएगा। यहां तीन से ये छह बार बारह, बारह आठ बीस ये हो जाएगा, यानी माइनस टू आंसर आएगा। ये माइनस टू तब आएगा जब उस एरर को सही किया जाएगा, ठीक है, अन्यथा आंसर ऑप्शंस में मैच नहीं कर रहा है। क्लियर है? क्योंकि कॉन्सेप्ट इज द पावर, ठीक है, कॉन्सेप्ट इज द पावर, जो पढ़ेगा वो बढ़ेगा। क्लियर है? कोई कंफ्यूजन? चलिए, तो मैंने इसको सही करने के बाद आपको आंसर दिया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सेम क्वेश्चन आज के समाज में एग्जाम में आ रहा है। क्या करता है, कहीं दो दो चिपका देता है, कहीं कहीं तीन तीन। एनटीपीसी में भी यही पूछा गया, ऐसे ही चिपका देता है कि सेम सेम बच्चा कंफ्यूज आ जाए। ग्यारह प्लस ग्यारह गुणे ग्यारह माइनस ग्यारह डिवाइड बाय ग्यारह, इसका इसका हैप्पी बर्थडे एक हो गया, एक सौ इक्कीस और ग्यारह एक सौ बत्तीस हो गया, माइनस एक, एक सौ इकतीस आंसर हो गया। तो ये भी किस्मत है बच्चा। सत्रह का आंसर एक सौ इकतीस, एक सौ इकतीस, एक सौ इकतीस। सत्रह के बाद अठारह नंबर कहता है इसको सॉल्व करो, अठारह सौ डिवीजन में इतना और का मान ज्ञात करो। मेरे प्यारे दोस्तों, चीजों को बेहतर समझो। पहले डिवाइड लगा हुआ है अठारह सौ बटा बीस, जीरो से जीरो गया, दो से ये गया।
कोई सिंबल तो नहीं लगा रखा, नहीं। डिवाइड करो, जीरो जीरो गया, दो से ये नब्बे बार में गया, यानी इसको तो आप समझ गए। अब इंटू ऐसे ही लगाओ, ब्रैकेट है ही, ये छह हो गया और ये बारह, बारह और छह हो गया अट्ठारह, अट्ठारह नौया एक सौ बासठ और एक ठो जीरो, सोलह सौ बीस इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का आंसर सोलह सौ बीस आएगा। सावधान रहें, सतर्क रहें। ये लो प्यारा क्वेश्चन। अब देखो क्वेश्चन देखने में ही बच्चा घबरा गया, ये कहां होगा, why this Kolaveri है। इसको समझना मेरे प्यारे दोस्तों बहुत प्यार से। एम ऐसे रखो। अब एक चीज देखो, यहां पर डिवीजन लगा है, यानी तीन बटा सात ऐसे लिखा है, डिवीजन लगा है, रिवर्स कर दो, पांच बटा छह, इंटू लगा है दो बटा तीन, सावधान रहे, सतर्क रहे, प्लस एक बटा पांच ऐसे लिखा है और तीन गुणा दो ऐसे लिखा है। इस लाइन को सॉल्व करना पड़ेगा। तीन से तीन गया, दो से ये तीन बार में गया, यानी पांच बटा इक्कीस ये हो गया और तीन बटा दस ये हो गया। कैल्शियम दो सौ दस आया, ये पचास हो गया और इक्कीस तिहाई तिरसठ हो गया, यानी ये हो गया एक सौ तेरह बटा दो सौ दस। सावधान रहें, सतर्क रहें। यानी एम का मान एक सौ तेरह बटा दो सौ दस हो गया। बोलो बोलो, टेल टेल। अब हम एन को निकालें, एन के लिए भी बिल्कुल सतर्क रहिए। ये चीज ऐसे है मेरे भाई, यानी दो बटा पांच ऐसे गुणा पांच बटा छह ऐसे, रिवर्स मारो तीन ऐसे, तीन बटा पांच ऐसे, दो बटा तीन ऐसे, रिवर्स मारो पांच बटा तीन। जिसको ज्यादा जल्दी होती है उनके ये क्वेश्चन गलत होते हैं। पांच से पांच गया, इससे निपट गया, यानी ये एक ही हुआ। पांच से पांच गया, तीन से तीन गया, यानी ये दो बटा तीन, तो ये हो गया पांच बटा तीन। हमको का चाहिए, m डिवाइड बाय एन चाहिए। दोस्तों एक सौ तेरह बटा दो सौ दस ऐसे और पांच और तीन ऊपर गया बस, क्योंकि कटना कुछ है नहीं। अच्छा कटेगा कटेगा, दया दया कटेगा। तीन से ये सत्तर बार में जाएगा, एक सौ तेरह बटा साढ़े तीन सौ आंसर आएगा। देखते हैं कितने लोगों का सही आया, यही देखा जाएगा। एक सौ तेरह बटा तीन सौ पचास is the right answer of this question.
प्यारे दोस्तों, खुशी मिली कि नहीं मिली? ठोको ठोको, लाइक ठोको। उन्नीस के बाद बीस नंबर क्वेश्चन ट्राई करो मगर प्यार से। कहता है the value of this one, इसको सॉल्व करना है। अब ये क्वेश्चन अच्छा है, क्यों? क्योंकि इसमें ऑफ लगा हुआ है। सावधान रहें, सतर्क रहें, ये ऑफ आपका क्वेश्चन गलत कराएगा। ये मत देखो ये सीजीएल मेंस में आया कि प्री में आया, किस में आया, आप ये देखो कि ये बोर्ड मास है कि नहीं, ठीक है, ये देखा जाता है। पर बच्चा और ये सर सीजीएल मेंस का क्वेश्चन है, वाई दिस कोला बड़ी, अरे chsl में इससे टफ आ जाते हैं कभी कभी। देखो नौ गुणे छह डिवीजन रिवर्स मार के चौबीस कर दो, बोलो हाँ, प्लस आठ डिवीजन, तो ये दुई गुणा पांच हो गया, माइनस तीस गुणे चार गुणे चार हो गया, प्लस सत्ताईस गुणे पांच बटा नौ हो गया। बोलो हाँ। दोस्तों छह से ये गया चार बार, यानी नौ बटा चार, दो से गया चार बार यानी चार बटा पांच, तीस बटा सोलह यानी पंद्रह बटा आठ, नौ से ये गया तीन बार तो पंद्रह हो गया। अब इसका एलसीएम आएगा चालीस, कितना आएगा? चालीस एलसीएम आएगा। सावधान रहना, खेला यही होना है, एक एलसीएम में ही खेला होगा। चालीस चालीस, चार से ये नब्बे, पांच से आठ पांच चालीस होता है, आठ आठ चौक बत्तीस, पांच से माइनस पचहत्तर, और चालीस पंजा ए, चालीस गुणे पंद्रह, ये तो छह सौ हो गया, तो छह सौ सैतालीस बटा चालीस आएगा। सर इतनी जल्दी काहे झोंक दिया, नकल मारा। अरे देवता ये छह सौ है, यहां कुछ भी निपटेगा, ज्यादा तीस चालीस ज्यादा ही होगा, छह सौ से कम नहीं होगा, इसलिए हमने ये झोंक दिया। समझ गए, क्योंकि हम जानते हैं ना चीजों को बढ़िया से। बोलो बोलो, टिल टिल, खुशी मिली कि नहीं?